कार्तिक आर्यन की film Bhool Bhulaiyaa 3 Bhool Bhulaiyaa 3 के ट्रेलर लॉन्च का सभी को बेसब्री से इंतजार था। वहीं आज 9 अक्टूबर को मेकर्स ने जयपुर में ट्रेलर लॉन्च किया है। बता दें कि इस ट्रेलर को देखते ही फैंस की जमकर प्रतिक्रिया आ रही है। फैंस का रिएक्शन देखकर लगता है कि ट्रेलर फैंस को बेहद पसंद आया है। मंजुलिका और रूह बाबा की होगी भिड़ंत। ट्रेलर में रूह बाबा और मंजुलिका के बीच जबरदस्त भिड़ंत देखने को मिल रही है। फैंस को भी फिल्म के ट्रेलर से कुछ ऐसी ही उम्मीद थी। स्मार्ट राइटिंग, कमाल के विजुअल्स और एक दिलचस्प कहानी इस ट्रेलर में देखने को मिल रही है। भूल भुलैया भारत की सबसे मशहूर हॉरर-कॉमेडी फ्रेंचाइजी में से एक है। इसने हमेशा दर्शकों का भरपूर एंटरटेनमेंट करने के साथ उनके दिलों पर राज किया है। बड़ी हिट साबित हुई थी भूल भुलैया दो। भूल भुलैया दो एक बड़ी सफलता थी, जिसे कोरोना के बाद रिलीज किया गया था और इस फिल्म को देखने के लिए लंबे समय के बाद बड़ी संख्या में भीड़ सिनेमाघरों में वापस आते हुए देखी गई थी। फिल्म ने न सिर्फ लगभग दो सौ छियासठ करोड़ रुपए की कमाई के साथ रिकॉर्ड बनाया था, बल्कि 2022 की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म भी बन गई थी। वहीं एक बड़ी सफलता के बाद अब फिल्म का तीसरा पार्ट रिलीज होने को तैयार है। फिल्म में नजर आएंगी विद्या बालन और ये नामी हसीनाएं। बता दें कि इस भूल भुलैया का जब दूसरा पार्ट रिलीज हुआ था तब सभी को विद्या बालन की बेहद कमी खली थी। फैंस का कहना था कि फिल्म काफी अच्छी थी, बस विद्या बालन होती तो फिल्म और भी शानदार होती। तो इस बार मेकर्स ने फैंस के दिल की सुन फिल्म की स्टार कास्ट में तृप्ति डिमरी के साथ विद्या बालन का नाम भी जोड़ दिया है। लेकिन बता दें कि मेकर्स ने फैंस को दिवाली बोनस भी दिया है। जी हाँ, इस बार फिल्म में धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित भी नजर आने जा रही हैं, जो फिल्म में अपनी एक्टिंग और डांस से चार चांद लगा देंगी। बता दें कि इस बार सिर्फ विद्या बालन ही नहीं बल्कि माधुरी भी मंजुलिका बनी है। इस बार कहानी में नया ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है। Bhool Bhulaiyaa 3 का होगा इस फिल्म के साथ भारी क्लैश। Bhool Bhulaiyaa 3 मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। ये फिल्म दिवाली के मौके पर रिलीज हो रही है, लेकिन लगता है कि इस बार फिल्म को जबरदस्त टक्कर मिलने वाली है, क्योंकि साथ में रिलीज हो रही है रोहित शेट्टी की फिल्म सिंघम अगेन। जी हाँ, दोनों ही फिल्मों की रिलीज डेट 1 नवंबर है। इस दौरान दोनों ही फिल्मों के बीच भारी क्लैश देखने को मिलने वाला है।